हेलो दोस्तों, welcome back to the channel Srishti study point. यहाँ पर हम आज पढ़ेंगे मानव को होने वाले विभिन्न सारे रोग और उनका कारण। ये जो वीडियो है ये सारे एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है। जितने भी एग्जाम हैं उनमें मानव रोग और उनका कारण, किस बैक्टीरिया, वायरस, फंगस, किसकी वजह से ये रोग होता है, ये ज़रूर क्वेश्चन आपको देखने को मिल जाएगा। चाहे वो STAFF NURSE का जो UPPSC EXAM करा रही है, चाहे इसके साथ साथ जो है वो RO ARO का एग्ज़ाम भी है शेड्यूल्ड, इसके साथ साथ APS का फॉर्म भी शेड्यूल्ड है, एग्ज़ाम फॉर्म नहीं एग्ज़ाम, और भी जितने भी जो आयोग एग्ज़ाम कराते हैं दूसरे आयोग, उन सब के लिए वीडियो इंपॉर्टेंट है। एमसीक्यू की फॉर्म में आपको यहाँ पर क्वेश्चन देखने को मिलेंगे बहुत सारे। और अगर वीडियो आपको अच्छी लगे तो लाइक कीजिएगा, चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा। पहला क्वेश्चन है, निम्न में से फफूंद, फंगस यानी कि कवक की वजह से कौन सा रोग होता है? तो दमा भी होता है और एथलीट फुट भी होता है और खाज जो खुजली होती है वो भी होता है। तो ये जो है इसका उत्तर होगा उपर्युक्त सभी। दूसरा क्वेश्चन है, मिनामाटा रोग, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये अक्सर आपको देखने को मिल जाएगा। पारा की वजह से होता है। किसकी वजह से होता है? पारा की वजह से होता है। अगला क्वेश्चन है, इनमें से किस कवक के कारण जो है गंजेपन वाला रोग हो जाता है, लोगों के बाल झड़ जाते हैं और गंजे हो जाते हैं, तो ये होता है टीनिया कैपिटिस की वजह से। टीनिया कैपिटिस, जीनस टीनिया ये भी है, ये भी है, लेकिन यहाँ पर ये स्पीसीज अलग है, इसको याद रखिएगा। तो टीनिया कैपिटिस की वजह से ये रोग होता है गंजेपन का। अगला है, पोलियो का पहला प्रभावी टीका किसके द्वारा तैयार किया गया था? तो ये किया गया था जोनासी साल्क के द्वारा। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये, पहला प्रभावी टीका, इस तरह से क्वेश्चन है ये। कौन सी बीमारी जो है एडीज, एडीज इजिप्टी की वजह से होती नहीं होती है, वजह से नहीं होती है, तो चिकन पॉक्स जो है वो नहीं होते हैं, ठीक है, जबकि चिकनगुनिया, डेंगू और ये जितने भी बुखार हैं ये एडीज इजिप्टी की वजह से होते हैं, पीला बुखार ये सब, लेकिन चिकन पॉक्स इसकी वजह से नहीं होता। अब ये बताइएगा चिकन पॉक्स का कारण क्या है, ठीक है, जो जिसे माता कहते हैं हम लोग, बड़ी माता छोटी माता, ये जो होता है वो। निम्न में से कौन सा रोग कवक के कारण होता है? दमा भी होता है, एथलीट फुट, दोनों भी बताए हैं मैंने, तो ए और बी इसमें दोनों इस तरह से क्वेश्चन आ जाएगा। मलेरिया जबकि नहीं होता, ये मच्छर के काटने से होता है, तो ये जो है इसका ए और बी दोनों उत्तर है। सातवां है हेलमिन्थ्स, हेलमिन्थ्स होते हैं, हेलमिन्थ्स के कारण कौन सी बीमारी होती है? तो अतिसार भी होता है हेलमिन्थ्स के कारण, और फाइलेरिया भी हो जाता है जिसमें हाथी पाँव जैसी बीमारी कहते हैं, ठीक है। तो ए और बी दोनों जो हैं वो हेलमिन्थ्स की वजह से होते हैं। अगला आया रेबीज़ रोग जो होता है, रेबीज़ का टीका जैसे लगता है, अगर जो रेबीज़ वाला कुत्ता अगर काट ले तो रेबीज़ की बीमारी हो जाती है। रेबीज़ के टीके की खोज किसने की थी? तो लुई पाश्चर ने की थी। अगला यहाँ पर प्रश्न है, प्रोटोजोआ के कारण निम्न में से कौन सा रोग होता है? तो प्रोटोजोआ की वजह से मलेरिया होता है, ठीक है। प्रोटोजोन्स जो होते हैं मच्छर काट लेता है, फिर वो मच्छर के अंदर, फिर उसके बाद वो दूसरे व्यक्ति को काटता है, तो प्रोटोजोआ की वजह से कौन सा रोग होता है? मलेरिया। जबकि हैजा, क्षय, रोग और टाइफाइड, ये प्रोटोजोआ की वजह से नहीं होते। प्रोटोजोन्स की वजह से, कवक की वजह से, फंगस की वजह से इस टाइप के क्वेश्चन जो हैं, इस टाइप की वीडियो चैनल पर हैं, आप जाके देख सकते हैं। मच्छर मलेरिया का वाहक है, बिल्कुल सही बा, बात है। मलेरिया मच्छर की वजह से नहीं होता, वाहक है बस। मच्छर में किसी व्यक्ति में मलेरिया के जर्म्स हैं तो वो मच्छर काट लेता है, ब्लड उस मच्छर के ब्लड में आ जाते हैं, फिर मच्छर काट लेता है दूसरे व्यक्ति को तो अपना ब्लड उसमें ट्रांसफ़र कर देता है। इस तरह से वाहक है वो। ये सबसे पहले किसने कहा था? तो ये लुई पाश्चर ने यहाँ पर कहा था। अगला है टिटनेस रोग किस अंग को प्रभावित करती है? तो ये हमारे नर्वस सिस्टम को प्रभावित करती है, तभी हमारा शरीर पूरा ऐंठ जाता है और नीला पड़ जाता है। प्रोटोजोआ की वजह से कौन सी बीमारी होती है? तो प्रोटोजोआ की वजह से मलेरिया भी होती है, पायरिया भी होती है और पेचिस भी हो जाती है। तो तीनों ही बीमारी जो हैं वो प्रोटोजोन्स की वजह से होती हैं, ठीक है। प्रोटोजोआ और मेटाजोआ ये सब तो आपने पढ़े होंगे। फाइलेरिया देखिए आगे, हाथी पाँव जो पाँव सूज जाता है तो इसमें कौन से लक्षण है? तो सब होते हैं। शुरुआती दौर में आपके पैरों में सूजन आएगी और जो मेल के वृषण को कोश होते हैं, टेस्टिस जो होते हैं वो भी सूज जाते हैं, शरीर के अन्य भागों में भी सूजन आ जाती है। तो इसका उत्तर होगा उपर्युक्त सभी, ठीक है। केवल पैरों में सूजन आएगी ये नहीं होगा, तीनों ही कारण है, इसलिए इसको ध्यान दीजिएगा। चौथा क्वेश्चन है, सीसा विषाक्तता के रूप में किसे जाना जाता है? तो ये जो है प्लम, जो इसको जो है यहाँ पर, हाँ, प्लम्बिज्म जो होती है वो शीशा विषाक्तता के रूप में भी जाना जाता है। प्लम्बिज्म के नाम से भी आ सकता है ये वाला क्वेश्चन, तो इसको ध्यान रखिएगा। अगला है ओरल रिहाई रिहाइड्रेशन थेरेपी की सलाह किस रोग में दी जाती है? तो जब हैजा हो जाता है, जैसे हमें लूज मोशंस वगैरह होने लगते हैं, वॉमिटिंग और उल्टी, तब कहा जाता है कि आपको मुंह से जो है आपको ज़्यादा से ज़्यादा पानी पीना चाहिए, ये थेरेपी है। बेरी बेरी रोग किस विटामिन की कमी से होता है? तो विटामिन बी वन की कमी से बेरी बेरी रोग होता है। इसके बाद अगला क्वेश्चन है, स्कर्वी रोग किस विटामिन की कमी से होता है? तो विटामिन सी की कमी से होता है। विटामिन बी और सी जो हैं वो वाटर सॉल्युबल विटामिन है, मैं आपको बता दूं, जल में घुलनशील है, इसीलिए ये हमारी बॉडी में नहीं रुकते हैं, हमारे जो है बॉडी से हमेशा निकल जाते हैं। ये हमारी बॉडी तभी हमें इनकी रिक्वायरमेंट ज़्यादा रहती है, जबकि और रिमेनिंग जो है वो फैट से भी सॉल्युबल हैं, फैट्स फैट में सॉल्युबल है, ए यहाँ पर डी ई के है ना, ये चारों, तो इसलिए हमारी बॉडी में हमेशा आपको मिलते रहेंगे, बॉडी में ये स्टोर रहते हैं फैट के साथ। अगला प्रश्न है, कौन सा हार्मोनल, इसमें हार्मोनल बीमारी कौन सी है? तो घेंघा है, आपको पता है थायराइड ग्लैंड से रिलेटेड है, ठीक है, टी एस एच के रिलीज़ की वजह से ये घेंघा बीमारी जो है उसमें होता है। घेंघा गले में बीमारी होती है, हमारा गला जो होता है वो फूल के बड़ा हो जाता है। अब तो नहीं होती, पहले होती थी आयोडीन की कमी से घेंघा की बीमारी, तो ये हार्मोनल बीमारी है। और आपको पता है जो हमारी थायराइड ग्लैंड है और पैराथायराइड ग्लैंड, ये सब हार्मोनल ग्लैंड हैं, ये आपको सबको पता है।
टर्नर सिंड्रोम ये फीमेल में होता है, एक्स ओ का मतलब क्या हुआ, दूसरा एक्स जो है वो यहाँ पर नहीं होता है, इसकी वजह से ये टर्नर सिंड्रोम आपको देखने को मिलता है। ठीक है, डेफिशिएंसी ऑफ हमारा जो सेक्स क्रोमोसोम एक्स है वो नहीं होता, फीमेल वाले कैरेक्टर जो हैं पूर्ण रूप से नहीं आ पाते महिला के अंदर, ये है। हीमोफीलिया रोग कैसा है, तो ये अनुवांशिक ही होता है और लिंग संलग्न भी होता है, क्योंकि इसमें क्या होता है कि जो हमारी जीन्स होते हैं वो म्यूटेशन के द्वारा म्यूटेट होकर दूसरे जीन्स के साथ अटैच हो जाते हैं, तो इस तरह से ये सब इसमें रिएक्शन रहती है। ठीक है, इसके बाद है प्रतिजैविक औषधि अधिकतर किसमें होती है, तो ये जीवाणुओं के द्वारा हम लोग एंटीबायोटिक अक्सर बनाते हैं। वायरस की सर्वप्रथम खोज किसने की थी, डी इवानोवास्की ने की थी। वायरस की खोज डी इवानोवास्की ने। जीवाणु की खोज, ये देखिए ये बैक्टीरिया की खोज आ गई, वो वायरस की खोज थी, तो एवी ल्यूवेनहॉक ने बैक्टीरिया की खोज की और वो वायरस की खोज के बारे में बता रहे थे, विषाणु की खोज की, इससे पहले वाला क्वेश्चन। वायरस को सजीव कहा जाता है क्यों? क्योंकि इसकी ये संख्या में बढ़ जाते हैं। क्यों? वैसे तो ये निर्जीव है, लेकिन अगर इन्हें सजीव सेल मिल जाए, उसमें ये पहुंच जाए तो ये सजीव हो जाते हैं, अपने आप को डिवाइड कर करके कर करके अपने नंबर बहुत सारे बढ़ा लेते हैं वायरस जो होते हैं। वैसे वायरस को अगर कोई सजीव चीज़ नहीं मिलेगी तो ये मृत होते हैं, तो इसीलिए जीवित और अजीवित दोनों के बीच की कड़ी वायरस को कहा जाता है। इसमें से वायरस को रोग कौन सा है, तो इन्फ्लुएंजा जो है वो वायरस रोग है। डिप्थीरिया, टाइफाइड, हैजा, ये पहले ही बता चुकी हूँ कौन से रोग हैं, आप देखिएगा। एड्स का कारण क्या है, तो H T L V third, तो ये इसको रट लीजिएगा। इसके बाद है गोइटर, गोइटर जो गले में होता है, थायराइड ग्लैंड आ गई, ये गोइटर थायराइड ग्लैंड मतलब जिसमें हमारी ये गले जो थायराइड ग्लैंड ज़्यादा बढ़ जाती है, तो किसकी कमी से बढ़ती है, तो ये आयोडीन की कमी से, जो अभी हमने पढ़ा था घेंघा रोग, ठीक है, ये उसी से रिलेटेड है। अगला यहाँ पर है सबसे बड़ा विषाणु कौन सा, बहुत इंपॉर्टेंट है, पॉक्स का जो विषाणु है, चिकन पॉक्स वगैरह आप देखे पढ़ते हैं, तो पॉक्स विषाणु जो है वो सबसे बड़ा है वायरस, तो आप समझ गए चिकन पॉक्स किससे होते हैं, वायरस से। इसके बाद मानव मलेरिया परजीवी के जीवन चक्र में एनालिसिस को सर्वप्रथम किसने खोजा था, मानव मलेरिया परजीवी, मलेरिया परजीवी के जीवन चक्र पूरा कि मलेरिया कैसे होता है मानव में, उसकी एनालिसिस के जीवन चक्र को रोनाल्ड रॉस ने पूरा उसकी साइकिल को खोजा था। अगला है ट्रिपैनोसोमियासिस। ट्रिपैनोसोमियासिस रोग जो है वो सीसी मक्खी से होता है और ये साउथ अफ्रीका में आपको अक्सर देखने को मिलेगी सीसी मक्खी, ठीक है। ये ट्रिपैनोसोमियासिस, इसे निद्रा रोग भी कहते हैं, सीसी मक्खी से निद्रा रोग, व्यक्ति को अगर ये रोग हो जाए तो सोता रहता है। अगला यहाँ पर है काला आजार के लिए उत्तरदायी प्रोटोजोन कौन है, तो लिशमानिया जो होता है वो काला आजार के लिए जो है उत्तरदायी है। अगला है मलेरिया के लिए महत्वपूर्ण दवा कुनैन किससे निकाली जाती है, तो सिनकोना की छाल से। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये और आपको अक्सर देखने को मिल जाएगा। मनुष्य में प्लाज्मोडियम हमला करता है कब, तो कहाँ पे, तो यकृत, लीवर की सेल में प्लाज्मोडियम जो है वो हमला करता है और हमारे लीवर को जो है डैमेज करने की कोशिश करता है प्लाज्मोडियम वाइवैक्स।
अगला यहाँ पर है निम्नलिखित में से कौन सा वाहक या रोग का जोड़ा सही है? तो कोलेक्स जो है वो फाइलेरिसिस से संबंधित है, ये सही है, जबकि ये पीत ज्वर, पीला ज्वर, प्लेग, सैंड फ्लाई से नहीं होता। पैरामीशियम अमीबियासिस कैसे हो जाएगा? अमीबा से होगा ये, तो ये तीनों गलत हैं और पहला वाला सही है। पैंतीसवां है एलिफेंटिसिस। एलिफेंटिसिस क्यूलेक्स मच्छर से होता है। एलिफेंटिसिस क्या हुआ? हाथी पांव जो बीमारी होती है फाइलेरियासिस, उसके बारे में यहाँ पर बात हो रही है। फाइलेरिया रोग का संचरण क्या है? क्यूलेक्स द्वारा, अभी बता ही दिया, क्यूलेक्स जो मच्छर है उसके द्वारा। और ये भी वही हाथी पांव जो बीमारी है, हाथ पैर जो होते हैं वो बहुत ज़्यादा मोटा हो जाता है, हो सकता है आपने देखा भी हो, मैंने तो देखे हैं कुछ लोग ऐसे, बहुत बुरी कंडीशन हो जाती है। प्रतिजैविक औषधि पेनिसिलिन कहाँ से मिलती है? पेनिसिलिन जो बनती है एंटीबायोटिक वो कहाँ से? तो वो फंगस से बनती है। ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होते हैं, लोग पूछते हैं। टीसी टीसी फिर से आ गई, तो ये कौन सा रोग फैलाती? टीसी टीसी अभी आपने पढ़ा था, जैसे सी सी, यहाँ टीसी टीसी लिखा है वैसे ऐसे होता है, ऐसे स्पेलिंग होती है इसकी। तो कुछ लोग सी सी, केवल सी सी मक्खी भी बोलते हैं, या टीसी टीसी लिखा है। तो स्लीपिंग सिकनेस मैंने आपको बताई थी, निद्रा रोग जो है, लगातार सोने की बीमारी जो है वो इसकी वजह से होती है। अगला यहाँ पर है आ, काला आजार रोग जो है निम्न किसके कारण? सैंड फ्लाई के काटने से होता है काला आजार रोग। निम्नलिखित में से फिर से वही है, काला आजार रोग का परजीवी कौन है? लीशमानिया डोनोवानी। लीशमानिया जो होता है वो काला आजार का कारण होता है। इसके बाद है बीसीजी का अर्थ क्या है? तो बेसिलस कैलमेटी ग्यूरेन, ये इसका फुल फॉर्म है। बीसीजी और डीबीटी इन सब की फुल फॉर्म पढ़ लेना, आता है क्वेश्चन। किस चीज़ की कमी से रतौंधी होती है? तो विटामिन ए की कमी से रतौंधी होती है। इसके बाद आ गया एडवर्ड जेनर ने किसकी खोज की थी? तो स्मॉल पॉक्स की वैक्सीनेशन की खोज जो है वो स्मॉल एडवर्ड जेनर ने की थी, स्मॉल पॉक्स के लिए वैक्सीन बनाई थी। इसके बाद पीलिया का क्या कारण है? तो वायरस से होता है पीलिया, जो कि व्यक्ति के शरीर में क्या होता है, बिलीरुबिन और बिलीवर्डिन की मात्रा ज़्यादा बढ़ जाती है, तो ब्लड में जो है ये हमारी पूरी बॉडी में सेल्स में पीला पीला दिखने लगता है पूरा ये। बट ये बोटुलिज्म क्या है, बहुत इंपॉर्टेंट है ये क्वेश्चन। एक प्रकार का भोजन दूषित करने का क्लोस्ट्रीडियम बोटुलिनियम बोटुलिनम जीवाणु के द्वारा होती है और पॉइजनस टॉक्सिन स्रावित ही करता है, जिससे जो भी ये दूषित भोजन खा लेता है क्लोस्ट्रीडियम वाला तो उसकी मृत्यु तक हो जाती है। ठीक है, तो ये बोटुलिज्म कहलाता है। जो कहते नहीं है कि फूड पॉइजनिंग हो जाती है बहुत से लोगों को, तो कम इस उसमें होती है, लेकिन जब इसकी ज़्यादा वो होती है कंडीशन तो व्यक्ति की मृत्यु तक हो सकती है। अगला यहाँ पर है एंटीबायोटिक क्लोरो क्लोरेलिन कहाँ से प्राप्त होती है? तो वो शैवाल से प्राप्त होती है। ये देखिए कितने क्वेश्चन आ गए। ठीक है, क्लोरेकिन किस, क्लोरेलिन किससे? शैवाल से। मनुष्य और जानवरों की आंत में कौन से जीवाणु पाया जाता है? तो एस्चेरिचिया कोलाई जो है बैक्टीरिया है, ये जीवाणु ये पाया जाता है मनुष्य की आंत में और जन और जानवरों की आंत में भी। एचआईवी में किस तरह का आरएनए और डीएनए होता है? तो single stranded R single stranded RNA होता है, जैसे डीएनए इस तरह का स्ट्रक्चर होता है ऐसे।
ये डबल स्टैंडर्ड हो गया, ठीक है। इसमें दो स्ट्रैंड है, एक ये एक ये, साथ साथ सीढ़ी की तरह चलते हैं। और सिंगल स्ट्रैंडेड आरएनए इस तरह से होता है, ठीक है। तो जिन्होंने डीएनए आरएनए पढ़ा होगा उन्हें अच्छे से पता होगा। तो सिंगल स्ट्रैंडेड आरएनए होता है एचआईवी में। अधिकांश प्रयोग में किया जाने वाला प्रति प्रतिजैविक पेनिसिलिन कहाँ से बनता है? तो ये कवक से बनता है, ठीक है, कवक से बनता है, इसको भी याद रखिएगा। अगला है कि एलिजा परीक्षण किसके किसके लिए किया जाता है? एलिजा जो है एड्स के लिए किया जाता है, ठीक है। ये कॉमन सा क्वेश्चन है, तो ये पचास क्वेश्चन, इसके बाद इक्यावनवा क्वेश्चन भी है, पूरे इक्यावन है क्वेश्चन है। पैरासीटामोल किसके उपयोग में लाया जाता है? तो शरीर के दर्द के लिए इस उपयोग में लाया जाता है। बुखार मत लिखाइएगा, बहुत से लोग बुखार सोचते हैं, बुखार में नहीं, बॉडी पेन के लिए इस्तेमाल होता है। तो ये इक्यावन क्वेश्चन पूरे यहाँ पर मैं लेके आई हूँ और मैंने कम से कम समय में पूरा करने की कोशिश की है। जिसको थोड़ा स्लो पढ़ना है तो वीडियो को स्लो कर लीजिएगा, जिससे आपका कम डाटा खर्च हो और जल्दी से जल्दी आप ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चन पढ़ सकें। वीडियो अगर अच्छी लगी तो लाइक कीजिएगा और चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। मिलूंगी अगली वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार। कमेंट भी कीजिएगा।